आप लोग देख रहे हैं विर्च्व श्टूडंट सपोर्ट फर्विफिव यूट्यूब चैनल् दौस्तों मैंने एक नए चैनल 24 आर फेवन टीचर उनलाइन शुरू किया है जिस पे मैंने आपके जो काफी फारे मुश्किल सब्जेक्ट हैं जिसमें फैनेंशल अकांटिंग है, फैनेंशल मैनिजमेंट है इंटोडक्शन तो प्रोग्रामिंग है, फीप्लफ प्लफ इंटोडक्शन तो कम्प्यूटिंग है, जिसमें आपकी HTML और Java है, उनके lectures record करके मैंने वहाँ पर रखे हैं, तो आप उस channel पर जाएए और उन lecture से भी फाइदा उठाइए, उस channel का जो link है, वो मैंने description में भी डाल दिया है और इस video के end पर भी आपको मिल जाएगा, उसका URL है www.youtube.com flash teachers online for you आप उस channel पर जाएगे और उससे पर जो lectures available हैं, आप उनसे भी फाइदा उठाइए दोफ्तों आज की ये जो मेरी video है, वो MGT503 Principle of Management की जो हमारी assignment number 1 आई हुई है उस हवाले से हैं assignment शुरू करने पहले मैं आपको पताता चलूँ के मेरे जितने भी videos होती हैं, वो फिरफ आपको idea देने के लिए होती हैं, तो ये भी जो video है, assignment number 1 Principle of Management की ये भी idea देने के लिए है, मैं आपसे अपना idea शेयर करूँगा, आप इसको as an idea ही consider करें आप इसको जो है इसमें plus minus की अगर कहीं को गलती है, वो भी change करकते हैं अगर आपको ये मेरी बात पर इतफाद भी effect है ना करें तो आप अपने end पर इसको change भी करकते हैं, चलते हैं जी इसकी requirements की तरफ देखते हैं, handy proposed a model of organization culture according to which organization culture is categorized into four different dimensions, इसमें मारे पाफ role culture है, power culture है, people culture है and task culture है, in role culture more emphasis is given to the organizational hierarchy power culture revolve and around single entity individual possess the supreme worth in person culture task culture is more task based and only focus on the completion of task for more detailed check following model of handy culture, हमने handy culture के वो देख लेने हैं model और उसे हमें मतलब इनके बारे में मज़ीर detail भी पता चल जाएगी इसके solution की तरफ चलते हैं दोस्तों इसका जो है requirement वो असल में ये है कि ये जो हमारे चार culture है जिसमें मारा role culture है, power culture है, people culture है और task culture है हमने ये बताना है कि जो हमारी theories हैं तो theory x और theory y ये culture किस theory के अंदर fall करते हैं theory x के अंदर fall करते हैं theory y के अंदर fall करते हैं या किस theory के अंदर fall करते हैं तो इस हवाले से हमारी requirement है चलते हैं जी solution की तरफ और solution शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलू कि जब तक हमें यह नहीं पताओ करते कि थीरी एक्स और थीरी वाई है क्या तो उसके तक हमें इसका solution नहीं find out कर सकते हैं इसमें थीरी एक्स है जी थीरी एक्स manager tend to assume that worker are lazy कि इसके अंदर जो काम करने वाले हैं वो lazy होते हैं वो काम को पसंद नहीं करते need to be conceived have little ambition उनको जो है force के साथ काम करवाना पड़ता है जबरदस्ती काम करवाना पड़ता है and are focused on security needs और उनकी जो सबसे ज़्यादा ज़रूत होती है वो security needs की होती है जो अब्रेम मैवलो ने हमें security need जिसको हम safety need भी कहते हैं वो होती है यह है theory x तो हमने फिरस इतना याद रखना है theory x के अंदर लोग जो है वो काम को पसंद नहीं करते और lazy होते हैं यह है theory x अब हम बात करते है theory y की अब theory y के अंदर क्या है theory y manager tend to assume that worker do not inherently dislike work मतलब उनकी विराफत के अंदर यह जीव शामिल नहीं होती के वो काम को पफंद नहीं करते are capable self-control have the capacity to be creative and innovative वो self-control पे भी believe करते हैं और उनके अंदर creativity भी होती है और वो काम को भी प्रफंद करते हैं generally have higher level need that often not meet a job और उनकी जो जरूरत होती है वो उससे ज्यादा होती है जो उस जॉब से पूरी नहीं हो रही होती यह है theory y तो हम कह सकते हैं कि जो theory x है उसके अंदर लोग काम को पफंद नहीं करते और lazy होते हैं जो theory y है इसके अंदर lazy नहीं है काम को जो है वो पफंद करते हैं और उनके अंदर capacity है to create something innovative to create something new तो इसके अंदर लोग काम को भी पफंद करते हैं तो यह दो theory's है हमने इनको जहन में रखना है और अपनी assignment solve करते हैं आगे चलते हैं आगे चलके देखते हैं कि जी हमने जो यह तो था हमें समझने के लिए कि theory x और theory y का जब हमें पता होगा फिरी हम अपनी assignment solve कर सकते है that role can be defined and discharged with clearly defined procedure they display stability fraternity and have great strength in situation marked by continuity they often display weakness in adopting to or generating changes अब यहां पर जो है इस role culture का मैंने लगाया है theory x theory x क्यों लगाया है क्योंकि इस में हमें बताया गया they often display weakness in adopting changes के वो लोग changes adopt करते हुए weakens होते हैं तो मैंने इस वजह से यहां पर theory x लगाया है तो आप लोग भी देखिए मैंने एक hint आपको दे दिया है आप पूरे paragraph से देखिए कि क्या अब देखें जो हमारे lazy worker होते हैं या जो काम को पफंद नहीं कर रहे होते वही ऐफे लोग होते हैं जो changes को जो company के अंदर आती हैं उनको adopt नहीं करते या बहुत लेट जाके उन चेंजिव को adopt करते हैं तो इस वजह फे जो है वो theory x के अंदर fall करता है यह बन जाएगी उसकी explanation तो मैंने यहां पर जो है वो फिरफ theory लिख दी है बाकी जो explanation है वो मैंने आपको समझा दी है कि आप उसके अंदर क्या लिखेंगे जैसे मैंने बताया कि जो lazy लोग होते हैं वो changes को adopt नहीं करते जल्दी से या अगर adopt करते हैं तो वो बहुत late जाके adopt करते हैं तो यह हमारी जो है उसकी explanation के अंदर आ जाएगी आप जो है explanation अगर आपने यहां से कोई और point लिया है तो आप अपरी explanation जो है वो इस हिसाब से करेंगे यह है जी हमारा role culture अब next जो culture है वो है हमारा task culture task culture के अंदर this one is an organization where management is concerned with the following series of problem the structure is represented by the net resources being drawn from all parts of organization need need the current people current problems working party subcommittees task for entity the group are formed on ad hoc basis to deal with the problems this type of culture is seen advantage when flexibility is required अब यहां पर जो है मैंने theory why लगाया है अब theory why क्यों लगाया है उसके लिए भी मैं आपको यहां पर एक hint ही बताऊंगा उसके बाद फिर आपको थोड़ा सा उसकी explanation बताऊंगा आप लोगों ने जहां उस पॉइंट को भी शामिल कर सकते हो जो मैं आप लोगों से शेयर करूंगा और आप इसमें से अपना भी पॉइंट नेकाल सकते हो मैंने इस वजह से theory why लगाया है वो यह है कि with following a series of problems यहां पे जो हमारी यह जो पराग्राफ है इसकी last line इन से शुदू होता है कि वो जो हैं बहुत series of problems को जो है वो solve कर रहे होते हैं it means कि they are liking the work कि वो work को पसंद कर रहे हैं इस वजह से वो problem solving की तरह जा रहे हैं जब लोग काम को पसंद करते हैं और सारे टास्क अपने perform करते हैं तो इस वजह से वो theory why के अंदर fall करता है तो यहां पर जी है मैंने वो theory why लगाया है और उसकी जो explanation है वो आप लोगों के साथ discuss कर ली है share कर दी है तो आप लोग वो जो इसकी explanation या interpretation है वो आप लोग खुद से लिखेंगे इसके बाद जो अगला हमारा culture आता है वो है power culture अब यहां पर power culture के अंदर मैंने theory x लगाया है हम इसको भी देख लेते हैं revolve around this strong leader who enjoy and uses power and is graphically represented by spider web all lines of communication lead formally are informally to the leader such organization display for strength and speed design making their potential weakness lying in the caliber of one man one man bands running them अब यहां पर एक हमें बताया गया है leader के बारे में और यह भी बताया गया है कि वो लोगों से काम लेता है और लोगों को जो है वो मोल्ड करके उनसे काम लेता है बैंड करके उनसे काम लेता है तो यहां पर जो है इसका मदलब यह है कि लोग काम नहीं कर रहे है लोग काम को पसंद नहीं कर रहे है जिसकी वजह से एक लिटर को पॉइंट किया गया औ जो लोगों को बैंड करके उनसे काम लेता है तो जब लोग काम नहीं कर रहे होते काम को पसंद नहीं कर रहे होते लेजी होते हैं तो उस वक्त वो थियूरी X के अंदर फॉल करता है तो यहां पे भी जो है मैंने थियूरी X लिखा है और इसकी जो explanation है वो already मैंने आप लोगों पे शेयर कर दी है कि यहां पर जो है वो लोग काम को पसंद नहीं कर रहे हैं और एक leader है जो लोगों को band करके, mold करके उनसे काम करवा रहा है तो इसलिए मैंने यहां पे theory X लिखा है इसके बाद जो last culture बच जाता है हो है हमारा person culture organization characterized by these culture are those where the organization exists in first the individual and where individual are not servant of the organization वो उसका मकलब उस organization के servant नहीं यह दे कंस्ट of group of professional for example doctors, lawyers with no bosses coordination may be provided by the committee of peers such structure of becoming more common and as more conventional organizational increasingly contract out worker to professional and specialist whose services are used only as and when required अब यहां पे बहुत सारे लोगों का विकर किया किया है जो खुद से काम कर रहे हैं उनका कोई boss नहीं है वो अपनी field के अंदर professionals हैं और जब किसी organization को उनके services की जरूटर होती है तो वो मतलब वहां पे हाजिर हो जाते है लेकिन यह 3-y के अंदर fall करता है क्योंकि यहां पे लोग गलती से यहां पे लिखा गया 3-y तो आप 3-y इसको कर लीजिए गा तो यह जो लोग है यह अपने काम के अंदर expert है इक मीन के यह अपनी जो duty है वो बहतर तरीके से अंजाम दे रहे हैं यह lazy नहीं है यह अपने काम से नहीं भाग रहे और अपना interest शो कर रहे हैं काम के अंदर और जब किसी company को जरूरत है तो वहां पे available हैं तो इस वज़ा से मैंने इसको theory y लगाया है लेकिन यहां पर लिखा हुआ गलती से लिखा गया theory x तो यहां पर theory y आता है तो दोस्तों इस तरीके से हम अपनी assignment बना सकते हैं आप लोग एक से ज्यादा point भी add कर सकते हो और जो आपको बहतर लगे वो आपने लिखना है आप अपनी assignment कैसे बना सकते हूँ in the last मैं आप लोगों फे फिर वही गुजारिश करूंगा कि आप जल्दी से open के जिए www.youtube.com slash teachers online for you इस चैनल के उपर आपको CS 101, MGT 101, CS 201, MGT 201, HTML, Java, Office related और बहुत सारे subjects जो आपके मश्किल हैं वहां पर मेरे अपने recorded lectures available हैं तो आप वहां पर जाईए उस चैनल को subscribe कीजिए और वहां पर जो lectures available हैं उनसे find out आईए मिलते हैं अगली किसी एक assignment solution के साथ उस वकत तक के लिए मौसिन भाई को इजासर देजिए थैंक्यू बरी मच्छ तौस्तो अलाहाफिष